मेरे प्यारे देश्वासियों आप सब को नमश्कार मन की बात का ये 12वा एपिसोड है और इसे साब से देखें तो एक साल बीद गया पिछले वर्ष तीन अक्तवर को पहली बार मुझे मन की बात करने का सौभागी मिला था मन की बात एक वर्ष अनेक बातें मैं नहीं जानता हूँ कि आपने क्या पाया लेकिन मैं इतना जुरू कह सकता हूँ मैंने बहुत कुछ पाया लोक तंत्र में जन शक्ती का अपार महत्व है मेरे जीवन में एक मुलभुत सोच रही है और उसके कारण जन शक्ती पर मेरा अपार विस्वास रहा है लेकिन मन की बात ने मुझे जो सिखाया जो समझाया जो जाना जो अनुभव किया उससे मैं कह सकता हूँ कि हम सोचते हैं उससे भी ज़्यादा जन शक्ती अप्रम पार होती है हमारे पूरवज कहा करते थे कि जनता जनार्दन ये इश्वर का ही आउश्व होता है मैं मन की बात के मेरे अनुभवों से कह सकता हूँ कि हमारे उस पूरवजों की सोच में एक बहुत बड़ी शक्ती है बहुत बड़ी सच्चाई है क्योंकि मैंने यह अनुभव किया है मन की बात के लिए मैं लोगों से सुजाव मागता था और शायद हर बार दो या चार सुजाव को यह हाथ लगा पाता था लेकिन लाखों की तादाद में लोग सक्रियत होकर के मुझे सुजाव देते रहते थे यह अपने आप में एक बहुत बड़ी शक्ती है वरना प्रदान मंतिर को संदेश दिया mygov.in को लिख दिया चिठी भेज दी लेकिन एक बार भी हमारा मोका नहीं मिला तो कोई भी व्यक्ति नराश हो सकता है तिक मुझे ऐसा नहीं लगा हाँ मुझे इन लाखों पत्रों ने बहुत बड़ा पाड भी पड़ाया सरकार के अनेक बारी कठिनाईयों के विशे में मुझे जानकारी मिलती रही और मैं आकाशवाणी को भी अभिनदन करता हूँ को उन्होंने इन सुझावों को सिर्व एक कागज नहीं माना इस जन सामाने के अकांग शामाना उन्होंने इसके बाद कारिकम किये सरकार के भिन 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 विभागों को आकाशवाणी भी बुलाया और जनता जनारदन ने जो बाते कही थी उनके सामने रखी कुछ बातों का निराकरण करने का प्रयास किया सरकार के भी हमारे भिन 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 विभागों ने लोगों के इन पत्रों का अनर्सिस किया और वो कौन सी बाते हैं कि जो पालिसी मेटर है वो कौन सी बाते हैं जो परसन के कारण परिशानी है वो कौन सी बाते हैं जो सरकार के ध्यान में ही नहीं है बहुत सी बाते ग्रासरूट लेवल से सरकार के पास आने लगी और ये बात सही है कि गवनन्स का एक मुलभूत सिध्धान्त है कि जानकारी नीचे से उपर के तरब जानी चाहिए और मारदरशन उपर से नीचे की तरब जाना चाहिए ये जानकारियों का स्रोत मन की बात बन जाएगा ये कहां सोचा था किसे ने लेकिन ये हो गया और उसी प्रकार से मन की बात ने समाज शक्ति की अभिवक्ति का एक अउसर बना दिया मैंने एक दिन ऐसे ही कह दिया था कि Selfie with Daughter और सारी दुनिया अच्रज हो गई जाए दुनिया के सभी देशों से किसे ने किसे ने लाखों की ताधाद में Selfie with Daughter और बेटी को क्या गरिमा मिल गई और जब वो Selfie with Daughter करता था तब अपनी बेटी का तो होसला बुलंद करता था लेकिन अपने भीतर भी एक commitment परदा करता था जब लोग देखते थे उनको भी लगता था कि ये बेटियों की प्रती उदासिंता अब छोड़नी होगी एक silent revolution था भारत के tourism को ध्यान में रखते हुए मैंने ऐसे ही नागरिकों को गहा था incredible India कि आप भी तो जाते हों कि कोई अच्छे तश्वीर हो तो भेज देना मैं देखूंगा यूँ ही हल्की फुल्की बात की थी लेकिन क्या बड़ा गजब हो गया लाखों की तादाद में हिंदुस्तान के हर कौने की ऐसी ऐसी तश्वीरे लोगों ने भेजी शायद भारत सरकार के टूरिजम ने राज्य सरकार के टूरिजम डिपार्टमेंट ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि हमारे पास ऐसी ऐसी विरासते हैं एक प्लेटफरम पर सब चीचे आई और सरकार का एक रुप्या खर्च नहीं हुआ लोगों ने काम को बढ़ा दिया मुझे खुशी तो तब हुई कि पिछले अक्तुबर महिने के पहले मेरी ये पहली मन की बात थी तो मैंने गांधी जैंती का उलेक किया था और लोगों के ऐसे ही मैंने प्राथ्था की थी कि दो अक्तुबर महात्मा गांधी की जैनती हम बना रहे हैं एक समय था खादी for nation क्या समय का तकाजा नहीं है कि खादी for fashion और लोगों को मैंने आगरह किया था कि आप खादी खरी दिये थोड़ा बहुत किजिए आज मैं बड़े संतोष के साथ कहता हूँ कि पिछले एक वर्ष में करीब करीब खादी की बिक्री डबल हुई है अब ये कोई सरकारी एरोटाजमेंट से नहीं हुआ है अर्बों खर्मों रुपया खर्च करके नहीं हुआ है चन शक्ति का एक हैसास एक अनुफूती एक बार मैंने मन की बात में कहा था गरीब की घर में चूला जलता है, बच्चे रोते रहते हैं, गरीब मां क्या उसे गैस सिलेंटर नहीं मिलना चाहिए? और मैंने संपने लोगों से प्रार्थना की थी, कि आप सबसीडी सरंडर नहीं कर सकते क्या? सोचिए. और मैं आज बड़े आनंद के साथ कहना चाहता हूँ, इस देश के 30 लाख परिवारों ने गैस सिलेंटर की सबसीडी छोड़ दी है, और ये अमीर लोग नहीं है. एक टीवी चैनल पर मैंने देखा था, कि एक रिटाइट टीचर, विद्वा महिला, वो कतार में खड़ी थी, सबसीडी छोड़ने के लिए. समाज के सामान जन भी मद्यमबर्ग, निम्न मद्यमबर्ग, जिनके लिए सबसीडी छोड़ना मुश्किल काम है. लेकिन ऐसे लो सरकारी चोखट में जो काम होता है, उस चोखट के बार एक बहुत बड़ी जन शक्ती का, एक सामर्थवान, उर्जावान और संकल्पवान समाज है. सरकारे जितनी समाज से जूड़ करके चलती है, उतनी ज़्यादा समाज में परिवर्तन के लिए एक अच्छी केटरिक वो विश्वास में पलड़ गया, स्रध्ध में पलड़ गया, और मैशली आज मन की बात किसे माध्यम से फिर एक बार जन शक्ती को शत्व सत्व बंदन करना चाहता हूं, नमन करना चाहता हूं, हर छोटी बात को अपनी बना ली और देश की भलाई के लिए अपने आपको जोड़ने का प्रयास किया, इससे बड़ा संतोष क्या हो सकता है, मन की बात में इस बार मैंने एक नया प्रयोग करने के लिए सोचा, मैंने देश के नागरिगों से प्रार्थना की थी, कि आप टेली फोन करके अपने सवाल, अपने सुजाओ, दर्ज करवाईए, मैं मन की इस बात में उस पर ध्यान दूंगा, मुझे खुशी है कि देश में से करीब 55,000 से ज़्यादा फॉन कोल्स आए, चाहे सियाचीन हो, चाहे कच्छ हो, या कामरूप हो, चाहे कश्मीर हो, या कन्या कुमारी हो, हिंदुस्तान का कोई भूभाग ऐसा नहीं होगा, जहां से ल आप में एक सुखत अनुवा हो है, सभी उम्र के लोगों ने संदेश दिये हैं, कुछ तो संदेश मैंने खुदेने सुनने आभी पसंद किया, मुझे अच्छा लगा, बाकियों पर मेरी टीम काम कर रही है, आपने भले एक मिनिट, दो मिनिट लगाये होगे, लेकिन मेरे लिए आपका फॉन कॉल, आपका संदेश बहुत महत्मपूर है, पुरी सरकार आपके सुझाओं पर जरूर काम करेगी, लेकिन एक बात मेरे लिए आश्य रही है, और आनन की रही, वैसा ऐसा लगता है, जैसे चारों तरप नेगिटिविटी है, नकारत मकता है, लेकिन मेर सारी बाते ऐसी थी जैसे मन की बात की चाया में हो, पूरी तरह सकारात्मक, सुझावात्मक, स्रुजनात्मक, यानि देखिए देश का सामान नागरिक भी सकारात्मक सोच लेकर के चल रहा है, ये तो कितनी बड़ी पूजी है देश की, शायद एक परसंट, डो परसंट ऐस से फोन हो सकते हैं, कि जिश में कोई गंबीर पकार की शिकायत का माहूल हो, वरना 90 प्रतिशत से भी ज्यादा एक उर्जा भरने वाले आनंद देने वाली बाते लोगों ने कही है, एक बात और ध्यान में मेरे आई, खास करके पेशली अबल, उसमें भी खास करके दरश्ट कि इन लोगों के लिए रेडियो कितना बड़ा महत्वकुन होगा, वो मुझे इस बात से ध्यान में आया है, एक नया पहलू मैं देख रहा हूं, और इतनी अच्छे अच्छी बाते बताई हैं इन लोगों ने, और सरकार को भी संवेदन सिल बिलाने के लिए काफी है, अच्छा सुजाव दिया है, और मिट्टी का तो कोई मोली नहीं होता है, और इसलिए मिट्टी के दिये भी अनमोल होते हैं, परियावरन की दुर्ष्टी से भी उसकी एक एहमियत है, और दिया बनता है गरीब के घर में, छोटे-छोटे लोग इस काम से अपना पेड भरते और देशवासियों को मैं जरूर कहता हूँ का आने वाले त्योहारों में पमना आचारिय की बात अगर हम मानेंगे, तो इसका मतलब है कि दिया हमारे घर में जलेगा, लेकिन रोशनी गरीब के घर में होगी, मेरे प्यारे देशवासियों, गणेश चतुर्थी के दिन नेवी, 1965 का जो युद्ध हुआ था पाकिस्तान के साथ, उसको 50 वर्स पुर्ण हुए उसके निमित, दिल्ली में इंडिया गेट के पास, एक शौरियान जली प्रदर्शनी की रचना की है, मैं उसे चाव से देखता रहा, गया था तो आदे घंटे के लिए, लेकिन जब न कुछ अधुरा रह गया, क्या कुछ वहां नहीं था, पुरा इतिहास, जिन्दा करके रख दिया है, एस्थेटिक दुरस्टी से देखे, तो भी उत्तम है, इतिहास की देश्टी से देखे, तो बड़ा एजुकेटिव है, और जीवन में प्रेणा के लिए देखे, तो शाय मात्रु भूमी के सेवा करने के लिए इससे बड़ी कोई प्रेणा नहीं हो सकती है, युद्दिके जिन प्राउड मोमेंट्स और हमारे सेनानियों के अधिम में साहस और भरिदान के बारे में हम सब सुनते रहते थे, उस समय तो इतना फोटोग्राफ भी अवेलेबल नहीं थे, इतनी वीडियोग्राफी भी नहीं होती थी, इस प्रदर्शनी के माध्यम से उसके अनुभूती होती है, लड़ाई हाजी पीर की इतिहास बनाना चाहते हैं, तो इतिहास की बारिक्यों को जानना समझना जरूरी होता है, इतिहास हमें अपनी जड़ों से जोड़ता है इतिहास से अगर नाता छूड़ जाता है, तो इतिहास बनाने की संभावनाओं को भी पूर्ण विराम लग जाता है, इस शौर्य प्रदर्शनी के माध्यम से इतिहास की अनुभूती होती है, इतिहास की जानकारी होती है, और नए इतिहास बनाने की प्रेना के बीज भी ब पास पास है शायद प्रदर्शनी अभी कुछ दिन चलने वाली है आप जुरूर देखना और जल्दबाजी मत करना मेरी तरह मैं तो दो धाय गिंट में वापिस आगा है लेकिन आपको तो तीन-चार गंडे जुरूर लग जाएंगे जुरूर देखिए लोग तंतर की ताकत देखिए एक छोटे बालक ने प्रदान मंत्री को अधेश किया है लेकिन इो बालक जल्बाजी में अपना नाम बता नाप बूल गया है तो मेरे पास उसका नाम तो है नहीं लेकिन उसकी बात पधान मंत्री को तो गोर करने जैसी है लेकिन हम सभी देश्वाश्यों को गोर करने जैसी है सुनिए बालक हमें क्या कह रहा है पधान मंत्री मोदी जी मैं आपको कहना चाहता हूँ कि जो आपने सब्सक्रा अभियान चला है उसके लिए आप हर जगह, हर गली में डेस्ट भी लगवाएं इस बालक ने सही कहा है हमें स्वच्छता एक स्वभाव भी बनाना चाहिए और स्वच्छता गली व्यवस्थाएं भी बनानी चाहिए मुझे इस बालक के संदेश से एक बहुत बड़ा संतोष मिला संतोष इस बात का मिला दो अक्तुबर को मैंने स्वच्छ भारत को लेकर के कभ्यान को चलाने की गोश्णा की और मैं कह सकता हूँ शायद आजहती के बाद पहली बार ऐसा हुआ होगा कि संसद मैं भी गंटों तक स्वच्छता के विशे पर आजकल चर्चा होती है हमारी सरकार के आलोचना भी होती है मुझे भी बहुत कुछ सुनना पड़ता है कि मोदी जी बड़ी बड़ी बाते करते थे स्वच्छता की लेकिन क्या हुआ मैं इसे बुरा नहीं मानता हूँ मैं इसमें से अच्छा ही ये देख रहा हूँ कि देश की संसद भी भारत की स्वच्छता के लिए चर्चा कर रही है और दूसरी तरब देखिए एक तरब संसद और एक तरब इस देश का शिशु दोनों स्वच्छता के उपर बात करें इससे बड़ा देश का सवभाग्य क्या हो सकता है ये जो अंदोलन चल रहा है विचारों का गंद्गी के तरब नफरत का जो माहोल बन रहा है स्वच्छता की तरब एक जागरुकता आई है स्थानिय स्वराज की संस्ताओं को भी चाएपंचायत हो नगारपाली का हो हर किसी को इस पर काम करना ही पड़ेगा इस आंदोलन को हमें आगे बढ़ाना है कम्यों के रहते हुए भी आगे बढ़ाना है और इस भारत को 2019 में जब महात्मा गांधी की 150 वी जैनती हम बनाएंगे महात्मा गांधी के सपनों को पूरा करने के दिशा में हम काम करें और आपको मालूम है महात्मा गांधी क्या कहते थे एक बार उन्हें कहा है कि आज़ादी और स्वच्चता दोमना से मुझे एक पसंद करना है तो मैं पहले स्वच्चता पसंद करूँगा आज़ादी बाद में गांधी के लिए आज़ादी से भी ज़्यादा स्वच्चता का महत्व था आईए हम सब मात्मा गांधी की बात को माने और उनकी इच्छा को पूरी करने के लिए कुछ के तब हम भी चले दिल्ली से गुलशन अरोडा जी ने माई गौड पर एक मेसेज छोड़ा है उन्होंने लिखा है कि दिंद्याल जी की जन्मस्ताज की बारे में में वो जानना चाहते हैं मेरे प्यारे देशवाशीयों महापुरुष्ट का जीवन सदा सरवद हमारे लिए कारण रहता है और हम लोगों का काम महापुरुष किस विचार धारा के थे उसका मुल्यांगर करना हमारा काम नहीं है देश के लिए जीने मरने वाले हर कोई हमारे लिए प्रेरक होते हैं। कोई महापुरुष का नाम मिली जाएगा। आने वाले दिनों में इन सभी महापुरुषों को हम याद करें। उनके जीवन का संदेश हम घरगर तक पहुंचाएं। और हम भी उनसे कुछ लुकुछ सिखने का प्रयास करें। मैं विशेश करके दो अक्तूबर के लिए फिर से एक बार आग्रह करना चाहता हूं। दो अक्तूबर पुझ्य बापु महत्मा गांधी की जन्म जैनती है। मैंने गतवर्ष भी कहा था कि आपके पास हर प्रकार के फैशन के कपड़े होंगे, हर प्रकार का फैबरिक होगा, बहुत सी चीजे होगी। लेकिन उसमें खादी का भी स्थान होना चाहिए। मैं एक बार फिर कहता हूँ कि दो अक्तूबर से लेकर के एक महिने भर खादी में रियायत होती है, उसका फाइदा उठाया जाए। और खादी के साथ-साथ महेंडलूम को भी उतना ही महत्मे दिया जाए। हमारे बुनकर भाई कितनी महनत करते हैं। हम सवासो करोर देशवासी पांच रुपिया, दस रुपिया, पचास रुपिया की भी कोई हैंडलूम की चीज, कोई खादी की चीज खरीर लें। अल्टिमेटली वो पैसा गरीब बुनकर के घर में जाएगा। खादी बनाने वाली गरीब विद्वा के घर में जाएगा। और इसलिए इस दिवाली में हम खादी को जुरूर अपने घर में जगा दें। अपने शरीर पर जगा दें। मैं कभी यह आग्रह नहीं करता हुआ। आप पुरनरुप से खादी धारी बने। कुछ बस इतना ही आग्रह है मेरा। और देखिए पिछली बार आपने करेब-करेब विक्री को डबल कर दिया। कितने घरीबों का फायदा हुआ है। जो काम सरकार अरबों खुरुबर के एड़राइजमेंट से नहीं कर सकती हैं। वो आप लोगों ने छोटे से मदद से कर दी। यही तो जन सकती है और इसलिए मैं फिर से एक बार उस काम के लिए आपको आगरह करता हूँ। प्यारे देशवाचियों मेरा मन एक बात से बहुत आनन्द से भर गया है। मन करता है इस आनन्द का आपको भी थोड़ा स्वाद मिलना चाहिए। मैं मई महिने में कोलकाता गया था और सुभास बोज के परिवार जन मिलने आये थे। उनके भतिजे चंद्रा बोज ने सब और्गनाइज किया था। काफी देर तक सुभास बाबु के परिवार जनों के साथ हशी खुशी की शाम बिताने का मुझे अवसर मिला था। और उस दिन यह तै किया था कि सुभास बाबु का बुहत परिवार प्रधानमंत्री निवास्थान पर आये। चंद्रा बोज और उसके परिवार जन इस काम में लगे रहे थे। और पिछले हपते मुझे कंफर्मेशन मिला कि 50 से अधिक सुभास बाबु के परिवार जन प्रधानमंत्री निवास्थान पर आने वाले हैं। आप कलपना कर सकते हैं। मेरे लिए कितनी बड़ी खुशी का पल होगा। नेता जी के परिवार जन शायद उनके जिवन में पहली बार सबको मिलकर के एक साथ प्रधानमंत्री निवास्थान पर आया होगा। जो मुझे अक्तुवर में मिलने वाला है। सुभाज बाबु के पचास से अधीक और उधारे परिवार के लोग अलग अलग देशों में रहते हैं। सब लोग खास आ रहा है। कितना बड़ा आनंद का पल होगा वरे लिए। मैं उनके स्वागत के लिए बहुत खुश हूं। बहुती आनंद के अनभूती कर रहा हूं। एक संदेश मुझे भारगवी कानडे की तरफ से मिला। और उसका बोलने का धंग उसकी आवाज ये सब सुनकर के मुझे लगा है वो खुद भी लीडर लगती है। और शायद लीडर बनने वाली होगी ऐसा लगता है। मेरा नाम भारगवी कानडे है मैं प्रधान मंत्री जी से ये निवेदन करना चाहती हूं कि आप यूवापीडी को वोटर्स रजिस्ट्रेशन के बारे में जागरूत करें जिससे आने वाले समय में यूवापीडी का सहभाग बढ़े और भविश्य में यूवापीडी का म दोखतंत्र में हर मतदाता देश का भाग्य विधाता होता है और ये जागरकता धिरे धिर बढ़ रही है मतदान का परसंटेज भी बढ़ रहा है और मैं इसके लिए भारत के चुनावायों को विशेश रूप से बढ़ाई देना चाहता हूं कुछ वर्ष पहले हम देखते थे कि हमारा इलेक्शन कमिशन एक सिरफ रेगुलेटर के रूप में काम कर रहा है लेकिन पिछले कुछ वर्षों से उसमें बहुत बड़ा बडलाव आया है आज हमारा इलेक्शन कमिशन सिरफ रेगुलेटर नहीं रहा है एक प्रकार से फैस यह बहुत अच्छा बडलाव है लेकिन सिर्फ चुनाव आयोग काम करता रहे उससे बचलने वाला नहीं है हमने भी स्कूल में कॉलेज में महले में यह जागरूति का महल बनाए रखना चाहिए सिर्फ चुनाव आये तब जागरूति हो ऐसा नहीं मद्दाता सुची अप्ग मैं आशा करता हूं देश के नौजवान ऑगर मद्दाता सुची में रेजिस्टर नहीं हुए है तो जनो होना चाहिए और मतदान भी अवश्य करना चाहिए और मैं तो चुनाव को दिनों में पपलिक कहा करता हूं कि पहले मतदान फिर जलपाण इतना पवीतर काम है हर किस से मिला लेकिन दो बालक जिनकी बात मैं आपसे करना चाहता हूँ एक मुझे शितीच पांडे करके सात्वी कख्षा का ख्षातर मिला बनारस हिंदू विश्विध्याले में किंद्री विध्याले में वो सात्वी कख्षा में पढ़ता है वैसे है बड़ा तेज तर्रार उसका confidence level भी बड़ा गजब है लेकिन इतनी छोटी आयू में फिजिक्स के अनुसंधान में उसकी रूची में ने देखी मुझे लगा कि बहुत कुछ वो पढ़ता होगा इंटरनेट सर्फिंग करता होगा नजने प्रयोग देखता होगा रेल एक्षिडेन कैसे रोके जाएं कौनसी टेक्नोलोजी हो एनरजी में खर्चा कैसे कम हो रोबोट में फिलिंग कैसे आए नजने क्या क्या बाते बता रहा था बड़ा गजबत का था भाई खैर मैं बारीकी से उसका ये तो नहीं देख पाया कि वो जो कह रहा है उसमें कितनी बारीकी है क्या है लेकिन उसका confidence level उसकी रूची और मैं चाहता हूँ हमारे देश के बालकों का विज्ञान के परती रूची बढ़ने चाहिए बालक के मन में लगातार सवाल उठने चाहिए क्यों, कैसे, कब बालक मन से उठना चाहिए वैसे ही मुझे सोनम पटेल एक बहुत ही छोटी बालिका से मिलना हुआ नव साल की उमर है वारानसी के सुन्दरपुर निवासी सदावरीच पटेल की वो एक बेटी बहुत ही गरीब परिवार की बेटी है और मैं हरान था कि बच्ची पूरी गीता उसको कंठस्त है लेकिन सबसे बड़ी बात मुझे यह लगी कि जब मैंने उसको पूछा तो वो स्लोग भी बताती थी अंगरेजी में इंटरपूटेशन करती थी उसकी परिभाशा करती थी हिंदी में परिभाशा करती थी मैंने उनके पिताजी को पूछा तो बुले वो पांच साल की उमर से बोल रही है मैंने कहा कहां सीखा बुले हमें भी मालूम नहीं है तो मैंने कहा और पड़ाई में क्या हाल है सिरफ गिता ही पड़ती रहती ही और भी कुछ करती है तो उन्हों कहा नहीं जी वो मैथेमेटिक एक बार हाट ले ले तो साम को उसको सब मुख पाट होता है हिस्ट्री ले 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 शाम को सब याद होता है बोले हम लोगों के लिए भी आश्य रहे हैं पुरे परिवार में कि कैसे उसके अंदर है मैं सचमुच में बड़ा प्रभावित था कभी कुछ बच्चों को सेलिब्रिटी का शौक हो जाता है ऐसा ही सोनम में कुछ नहीं था अपने आप में उसको इश्वर ने कोई शक्ती जुरूर दी है ऐसा लग रहा था मुझे करिन दोनों बच्चे मेरी काशी यात्रा में एक विशेस मेरी मुलाकात थी तो मुझे लगा आपसे भी बता दू टीवी पर जो आप देखते हैं अख़बारों में पढ़ते हैं उसके सिभाए भी बहुत सारे काम हम करते हैं और कभी कभी ऐसे कामों का कुछ आनंद भी आता है वैसे ही न्दो बालकों के साथ मेरी बाटचित मेरे लिए आदकार थी मैंने देखा है कि मन की बात में कुछ लोग मेरे लिए काफी कुछ काम लेकर क्या आते हैं संदीप अहर जिए आप क्या क्या करवाओगे मेरे पास महिने में एक बार करने के लिए भी मुझे इतनी मसकत करनी परती है समयं का इतना एड़्येस्ट करना पड़ता है कभी कभी तो हमारे आकश्वानी के सारे साथीРЕं को आदा आदा पोने-पोने घंटा मेरा इंतरा करके बैठे रहना पड़ता है। लेकिन मैं आपकी भावना का आदर करता हूँ, आपके सुझाव के लिए मैं आपका आभारी हूँ, अभी तो एक महने वाला ही ठीक है, मन की बात का एक प्रकार से एक साल पूरा हुआ है, आप जानते हैं, सुभास बाबू रेडियो का कितरा उप्योग करते थे, जर्मनी उन रेडियो के शुरुआत एक विकली न्यूज बुलेटीन से उन्हों न की थी, अंग्रेजी, हिंदी, बंगाली, मराथी, पंजाबी, पस्तू, उर्दू, सभी भाषाओं में ये रेडियो वो चलाते थे, मुझे भी अप अकाश्वानी पर मन की बात करते करता बेक साल हो ग लेकता हूँ, उसी से मेरे विचारों की एक दोड़ शुरू हो जाती है, जो आकाश्वानी के माध्यम से आपके पास पहुंचती है, बोलता मैं हूँ, लेकिन बात आपकी होती है, और यही तो मेरा संतोश है, अगले महिने मन की बात के लिए फिर से मिलेंगे, आपके जहाओं से सरकार को भी लाभ होता है, सुधार की शुरूआत होती है, आपका योगदान मेरे लिए बहुमुल्य है, अनमोल है, फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत शुब कामना है, धन्यवाद झाल